Good morning guys, welcome back to Sonia ki choti si duniya. तो गाइस अभी टाइम हो रहा है सुबह के साढ़े नौ। तो नमन स्कूल जा चुका है और नमन के पापा हैं वो भी शॉप पे जा चुके हैं और जो घर के छोटे मोटे से काम होते हैं वो मैंने ख़त्म कर लिए। नहाने के बाद मैं आ गई हूँ सीधा अपने किचन में अपने लिए चाय बनाने के लिए। तो चाय पीती हूँ, साथ साथ में आपके साथ कुछ बातें भी करती हूँ और स्टार्ट करती हूँ आज का ये व्लॉग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले चाय। तो चाय बना लेते हैं क्योंकि थोड़ी सी एनर्जी आ जाएगी, क्योंकि सुबह से काम में लगे होते हैं, आपको पता ही है लेडीज़ का तो सुबह से काम में लग जाती है, इतनी भगदड़ होती है सुबह के टाइम, क्योंकि बच्चों को भी स्कूल भेजना होता है और उनको टिफ़िन में भी कुछ नया चाहिए होता है खाने के लिए, तो वो भी बनाना होता है और घर के भी काम होते हैं सुबह सुबह, तो यहाँ से चीज़ उठानी है और वहाँ पर रखनी है, इस तरह से बहुत सारे काम होते हैं। और आज तो इतना मौसम भी ख़राब हो रहा है, बाहर काफ़ी सारी धुंध है और हवा भी चल रही है। बच्चों के स्कूल के टाइम है जो वो भी चेंज हो चुके हैं, पहले दस बजे का था और अब नौ बजे का हो चुका है और ठंड काफ़ी बढ़ रही है। तो ये थोड़े दिन रहेगी ठंड इस तरह से, फिर वैसा ही मौसम हो जाएगा। गर्मी तो नहीं आई इतनी जल्दी, ठंड तो फिर भी अच्छी लगती है पर गर्मी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती मुझे तो। तो पहले मैं चाय बना लेती हूँ अपने लिए। तो ये बन गई मेरी चाय। तो गर्मा गर्म चाय पीने के बाद मैं मिलती हूँ आपसे। चाय मेरी बन गई है, तो पहले मैं चाय पी लेती हूँ, फिर आती हूँ फिर से अपने वही रूटीन में। तो चलिए मिलती हूँ मैं आपसे ब्रेक के बाद। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ गोभी के परांठे। तो नमन और नमन के पापा दोनों बोल रहे थे कि गोभी के परांठे खाने हैं, तो मैंने बोला ठीक है मैं बना दूँगी। तो बस मैंने उसकी सारी तैयारी करके रखी थी, तो अपने हस्बैंड की जो थी वेट कर रही थी। तो आज मेरे हस्बैंड है जो शॉप से लेट आए हैं, तो एक बजे के बाद ही आए हैं, तो हम अब खाना खाने लगे हैं। तो मैंने पहले से तैयारी करके रखी हुई थी। तो ये देखें मैं इस तरह से ना मोटा-मोटा गोभी को काट लेती हूँ। मैं बारीक गोभी की परांठे जो है वो नहीं बनाती हूँ, मैं इस तरह से मोटे-मोटे करके तब बनाती हूँ। इस तरह से बनाओ ना तो बहुत ही ना क्रिस्पी गोभी के परांठे बनते हैं। और जब हम ना दही के साथ खाते हैं ना, और जब हम इसकी एक एक बाइट लेते हैं, क्योंकि इसमें से ना फीलिंग जो है ना मैं गोभी की ज़्यादा भर देती हूँ और ना गोभी ना निकल आती है रोटी में से। तो जो गोभी इकट्ठी हो जाती है ना, तो हम सब क्या करते हैं वो उस गोभी को ना दही के अंदर मिक्स करके खाते हैं, तो बहुत ही ना बढ़िया सी लगती है। और फीलिंग इतनी ज़्यादा भर दो कि मज़ा आए कि हाँ सच में कुछ खा रहे हैं, नहीं तो ना आटे आटे का टेस्ट आता है। अगर फीलिंग ना हो ना कोई भी फीलिंग का।
परांठा बनाओ ना तो मज़ा नहीं आता। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखें इस तरह से ना ये परांठा बन जाता है क्रिस्पी सा और खाने में बहुत ही मज़ा आता है। आप भी एक बार ट्राई ज़रूर करना इस तरह से परांठा बनाकर। तो परांठे बनाने के बाद ना मैंने थोड़ी देर रेस्ट किया, तो मेरा ध्यान था कि कपड़े धोने हैं। मैंने धोने तो आज सुबह थे कपड़े, पर सुबह ना काफ़ी मौसम ना ख़राब हो रहा था, तो मुझे ये था कि मैं ऐसे कपड़े धो लूँ, फिर अच्छे से सूखे या ना सूखे तो उसका क्या फ़ायदा, फिर इधर-उधर कपड़े करो ना तो वो मज़ा सा नहीं आता। तो शाम के टाइम ना अब पाँच बजे का टाइम हो रहा है, तो मेरा ध्यान ना कपड़ों की तरफ ही था कि मैं ना कपड़े धो लूँ। और कपड़े भी ना काफ़ी सारे हो रखे थे, मैट्स वगैरह भी थे धोने के लिए, क्योंकि बसंत में ना काफ़ी सारे कपड़े थे जो गंदे हो चुके थे। एक बार तो मैं वॉश कर चुकी थी, अब ये दूसरी बार के थे। तो कपड़े धोने के बाद मैं आ गई फिर से अपनी किचन में। तो कपड़े धोने के बाद मैंने चाय वगैरह ले ली थी। चाय पीने के बाद फिर मैं आ गई अपने बर्तनों की तरफ, क्योंकि बर्तन भी काफ़ी हो रखे थे। तो बर्तन धोने लगी हूँ, तो मैं अपने जो बर्तन है ना इस तरह से ना ग्लव्स डाल के धो रही हूँ, क्योंकि मेरे हाथ है ना जो सर्दी में काफ़ी सारे ख़राब हो रखे हैं, तो इस वजह से ना मुझे ना ग्लव्स का सहारा लेना पड़ रहा है बर्तन धोने के लिए। बाकी तो बहुत सारे काम होते हैं जिसमें पानी का हाथ लगता है, तो बर्तन होते हैं ना जो हमारे ना थोड़ी-थोड़ी देर बाद हमारे बर्तन धोने होते हैं ना, तो इस तरह से फिर मैं ना ग्लव्स डाल लेती हूँ, क्योंकि और ज़्यादा मेरे हाथ हैं जो वो ख़राब ना हो। पर मुझे सच बताऊँ ना तो मज़ा नहीं आता ग्लव्स पहन के बर्तन धोने का। मज़ा तो वैसे ही है जैसे हम अपने हाथों से बर्तन धोते हैं ना, तो मज़ा तो उसी में आता है। पर क्या करें, अब हाथों का भी देखना, अगर ज़्यादा हाथ ख़राब हो जाएंगे तो फिर काम घर का बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा। बस इसीलिए मैंने ग्लव्स लिए हैं ताकि मेरे जो हाथ हैं वो अच्छे से ठीक हो जाए। वैसे भी अब मौसम चेंज हो रहा है, सर्दियां बस जा ही रही हैं, तो बस हमारे जो हाथ भी हैं वो अच्छे से ठीक हो जाएंगे, तो मुझे ग्लव्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फिर। तो बस मेरे बर्तन भी हो चुके हैं, तो अब मैं बनाने जा रही हूँ डिनर में कढ़ी। तो कढ़ी बनाने के लिए मैंने पहले कढ़ी जो की तो सारी तैयारी थी वो मैंने कर ली थी, तो आप देख सकते हैं। अब पकोड़े हैं साथ में ना, मैं पकोड़े बना रही हूँ। तो नमन के पापा तो बोल रहे थे पकोड़े रहने देना, बिना पकोड़े की बना देना कढ़ी, पर उस कढ़ी का मज़ा ही क्या है जिसमें पकोड़े ना हो। पर नमन भी बोल रहा था कि मम्मा अगर आप पकोड़े डालोगे बीच में तभी मैं कढ़ी खाऊंगा, नहीं तो मैं नहीं खाऊंगा। तो मैंने कहा नहीं, कढ़ी में मैंने पकोड़े तो डालनी है, नहीं तो कढ़ी कढ़ी नहीं लगती है। तो बस मैं पकोड़े आलू प्याज भी डाल रही हूँ इसमें, तो उसके पकोड़े हैं जो मैं बना रही हूँ। तो कुछ पकोड़े तो ना ये मार्केट गए हुए थे, तो मैं जैसे ही पकोड़े बनाने लगी इनको खुशबू आ गई और बोल रहे थे मुझे हमें पहले पता होता तो हम ना थोड़ा सा पनीर भी ले आते और वो भी डाल देते, उसके पकोड़े बना लेते। तो ये देखिए कढ़ी जो थी मेरी तैयार हो चुकी थी, इसके ऊपर अभी दूसरा वाला तड़का लगाना है। तो यहाँ पर मेरे जो चावल हैं वो भी बन चुके हैं, ये देखिए। तो इस तरह से जो चावल है हम ना मटर प्याज वगैरह डालकर ही बनाते हैं पुलाव की तरह। तो बस ये भी मेरे तैयार हैं।
तो बस हम इसको खाएँगे अभी डिनर में। तो ये देखिए मैंने अपने हस्बैंड के लिए प्लेट लगा दी है, तो मैं बस उनको देने जा रही हूँ। तो वो खा लेंगे तो फिर उनके बाद मैं और नमन भी इसी तरह से खा लेंगे। तो ये हमारी प्लेट तैयार हो गई है डिनर की। तो डिनर करने के बाद मैं फिर से आ गई अपनी छत पर। तो कपड़े सुखाने के लिए जो कपड़े धोए थे तो वो ऐसे ही पड़े थे अभी, तो मैंने कहा सुखा लेती हूँ, नहीं तो क्या होता है ना, अगर मैं दिन का वेट करूँ ना कि मैं सुबह डालूँगी तो ना सिलवटें सी पड़ जाती हैं कपड़ों पर। और कुछ कपड़े ऐसे होते हैं कि जो कि हम प्रेस नहीं करते, उसी तरह से हम डाल लेते हैं। जैसे कि वूलन कपड़े होते हैं, लोअर वगैरह होते हैं, इन कपड़ों को हम प्रेस नहीं करते, हम उसी तरह से डाल लेते हैं। अगर हम कपड़े धोने के बाद उसको ऐसे ही छोड़ देते हैं तो फिर क्या होता है कि उनमें ना सिलवटें सी आ जाती हैं और जब हम वो कपड़ा डालते हैं ना तो वो कपड़ा पहना हुआ अच्छा नहीं लगता। कोई और तो बाद में ही बोलेगा, हमें ही वो देखने में अच्छे नहीं लगते। हमारा बार-बार ध्यान है जो उन कपड़ों की तरफ जाता है कि ये कपड़े हमारे सही नहीं हैं, सिलवटें सी डली हुई हैं और जो नया कपड़ा होता है ना वो भी पुराना सा लगने लग जाता है। तो मेरी कोशिश यही होती है कि मैं सुबह से लेके रात तक जो काम मैंने करना है ना वो मैं निपटा लूँ, चाहे मुझे लेट नाइट ही क्यों ना हो जाए, मैं वो काम ख़त्म करने के बाद ही सोती हूँ। तो बस कपड़े धोने के बाद ना मैं आ गई फिर से अपनी किचन में। तो मेरे दही जमाने वाला था ना वो रह गया था, मैंने दूध गर्म करने रख दिया था। तो मैं कच्चा दूध होता है ना उसी का दही जमाती हूँ। तो बस मैं ये दही जमा रही हूँ। दही जमाने के बाद फिर बस अपना सो जाएंगे। तो इस व्लॉग को भी मैं यहीं पर एंड करने लगी हूँ। अगर आपको ये मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे व्लॉग को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।